Good morning all dear student, if you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. दोस्तों मित्रों, आप देख रहे हैं राजस्थान शिक्षक पात्रता परीक्षा शुरू होने में कुछ ही समय बचे हुए हैं, तो आप लोग की तैयारियां अंतिम रूप देने में व्यस्त हैं। परीक्षा के इन बचे हुए दिनों में कुछ नए नए टॉपिक लेके आ रहे हैं जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से संबंधित हैं। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को अंत तक देखें, इसे समझें और लाभ उठावें। आइए क्लास को शुरू करते हैं। देख रहे हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका कि असंगठित घर से आने वाले बालक सबसे अधिक कठिनाई का अनुभव करेगा। ये देखिए यूपी टेट 2011 में क्वेश्चन पूछा हुआ है और यहाँ का स्वयं पाठ को तैयार करने में, स्वतंत्र अध्ययन में, रोजगार के संदर्भ में, अभ्यास पुस्तिका में। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो करेक्ट आंसर होगा बी नंबर में, स्वतंत्र अध्ययन में। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आप अनपढ़ माता पिता के बच्चों को अंग्रेजी सिखाना चाहते हैं तो आपके पास चार ऑप्शन है, सही ऑप्शन को चुनना है कि आखिर ये कैसे होगा। ये देखिए उत्तराखंड टेट एग्जाम 2011 में क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो ऑप्शन है आप बच्चे से अंग्रेजी से बात करेंगे, उसके बाद आते हैं आप बच्चे को अंग्रेजी में बोलने के लिए मजबूर करेंगे, उसके बाद आप बच्चे को मातृभाषा में बोलने से रोकेंगे और आप उसे मातृभाषा की सहायता से अंग्रेजी सिखाने का प्रयास करेंगे। तो ये आपके पास चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में सही ऑप्शन को चुनेंगे, क्या होगा? तो करेक्ट आंसर आपका डी नंबर होगा। आप उसे मातृभाषा की सहायता से अंग्रेजी सिखाने का प्रयास करेंगे तो ये उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आइए चलते तीन नंबर क्वेश्चन पर। वे कौन से बाह्य कारक हैं जो एक बालक को कक्षा में रुचि लेने से रोकते हैं? तो क्वेश्चन क्या है, वो क्या बाहरी कारक है? तो ऑप्शन ए नंबर है भावना और मनोभाव, बी में है संस्कृति और प्रशिक्षण, और सी नंबर है बालक का दृष्टिकोण, और डी नंबर में है लक्ष्य और प्रयोजन। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, ध्यान दें, कमेंट में बता सकते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका होगा संस्कृति और प्रशिक्षण। ये काफ़ी ही महत्वपूर्ण है और ये हंड्रेड परसेंट ये सही आंसर होगा। आइए चलते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन पर। फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या देख रहे हैं कि कमजोर वर्ग वीकनेस सेक्शन के बालक से तात्पर्य है कि ऐसे अभिभावकों के बालक से जिनकी वार्षिक आय कम है, ऐसे अभिभावकों के बालक से जो वंचित हैं वर्ग में आते हैं, और सी में ऐसे अभिभावकों के बालक से जो गरीबी रेखा से नीचे की सीमा में आते हैं, और डी नंबर में ऐसे अभिभावकों के बालक से जो सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम सीमा की वार्षिक आय की सीमा से नीचे के वर्ग में आते हैं। तो ये आपको देखना है कि कमजोर वर्ग के बालक से क्या तात्पर्य है। ये चार ऑप्शन है, सही ऑप्शन को चुनना है। तो करेक्ट आंसर आपका होगा ऐसे अभिभावकों के बालक से जिनकी वार्षिक आय कम है, तो कमजोर वर्ग से तात्पर्य यही होता है। करेक्ट आंसर आपका ए नंबर होगा। आइए चलते हैं पांचवा नंबर क्वेश्चन पर। पांचवी कक्षा के दृष्टिबाधित विद्यार्थी के संबंध में हम अध्ययन कर रहे हैं। ये देख रहे हैं आपके पास क्या है, चार ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो सही ऑप्शन को चुनना है। वीडियो को रोकें और पढ़ें और समझें और बताएं कि करेक्ट आंसर क्या होगा। तो करेक्ट आंसर आपका सी नंबर होगा। के साथ कक्षा में सामान्य रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए और सिर्फ सीडी के माध्यम से सहायता उपलब्ध कराई जानी चाहिए, क्योंकि ये दृष्टिबाधित बच्चे हैं। तो दृष्टिबाधित बच्चे के लिए हमें क्या किया जाना चाहिए, सीडी श्रव्य माध्यम ये होता है जो कि इससे बच्चे अधिकतर सीख जाते हैं, जो कि ये डिसलेक्सिया से संबंधित होता है। आइए चलते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन पर। सिक्स नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है कि कक्षा पाँच के न्यून दृष्टि वाले बालकों के लिए क्या योग्य होगा। A B C D option है, तो सही ऑप्शन को पढ़ते चलेंगे और देखें क्या इसका आंसर क्या होगा। तो करेक्ट आंसर आपका होगा कक्षा में सामान्य रूप से बर्ताव करना चाहिए एवं ऑडियो सीडी के जरिए सहायता प्रदान करना चाहिए, जिससे कि बच्चे की न्यून दृष्टिकोण ये बालक जो भी होते हैं वो काफ़ी संख्या में वो सीखेंगे और ये आगे बढ़ेंगे। ये देख रहे हैं यूपी टेट 2011 में क्वेश्चन पूछा हुआ है, ये सी टेट 2011 में क्वेश्चन पूछा हुआ है, ये अधिकतर क्वेश्चन रिपीटेशन क्वेश्चन है। आठ नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं बच्चों क्या कह रहा है सात नंबर क्वेश्चन में कि निम्न में से कौन सी मानसिक मंदता की विशेषता नहीं है। तो ए में है बुद्धि लब्धि, आईक्यू का 25 से 70 के मध्य होना, और बी में है धीमी गति से सीखना एवं दैनिक जीवन की क्रियाओं को नहीं कर पाना, और सी में है वातावरण के साथ अनुकूलन में कठिनाई होना, और डी में है अंतर्व्यक्तित्व संबंधों का कमजोर होना। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आप बता सकते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका होगा अंतर्व्यक्तित्व संबंधों का कमजोर होना, D number is correct answer. ये देखते हैं राजस्थान टेट 2011 में ये क्वेश्चन को पूछा हुआ है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये क्वेश्चन देख रहे हैं कि निम्न में से कौन सी मानसिक मंदता की विशेषता नहीं है। तो आपके पास है बुद्धि लब्धि का 25 से 70 के मध्य होना, बी में है धीमी गति से सीखना एवं दैनिक जीवन की क्रियाओं को नहीं कर पाना, सी नंबर में वातावरण के साथ अनुकूलन में कठिनाई होना, और डी में है अंतर्व्यक्ति संबंधों का कमजोर होना। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, D number is correct answer. आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट पर आते हैं। निःशक्त बालकों की शिक्षा के लिए प्रावधान किया जा सकता है क्या समावेशी शिक्षा द्वारा या मुख्य धारा में डालकर या समाकलन के द्वारा या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आप बता सकते हैं। करेक्ट आंसर होगा आपका समावेशित शिक्षा द्वारा निःशक्त बालकों की शिक्षा के लिए प्रावधान किया जा सकता है, क्योंकि निःशक्त बालकों के लिए समावेशित ग्रुपिंग वाला क्लास ही अधिक उपयोगी होता है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ पर। ये काफ़ी ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, देखते चलिए। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने में आ चुका है। क्वेश्चन क्या कह रहा है देखें कि प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है। क्या कहता प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है। तो सृजनात्मक विचार, दूसरों के साथ झगड़ना, अभिव्यक्ति में नवीनता या जिज्ञासा। तो आपका आंसर को चुनना है, तो करेक्ट आंसर आपका होगा बी नंबर, दूसरों के साथ झगड़ना। ये प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है, क्योंकि प्रतिभाशाली बच्चे में सृजनात्मक विचार, अभिव्यक्ति में नवीनता और जिज्ञासा की गुण भरपूर रहती है। इसलिए करेक्ट आंसर आपका बी नंबर होगा, क्योंकि यहाँ निगेटिव क्वेश्चन को पूछा गया है। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ पर कि डिसलेक्सिया किससे संबंधित है। आपसे पूछा जा रहा है कि डिसलेक्सिया जो होता है ये किससे संबंधित है। तो क्वेश्चन को आप पढ़ रहे हैं, आंसर भी आप जान गए होंगे, लेकिन आपको करेक्ट आंसर बताइए कि करेक्ट आंसर क्या होगा। तो करेक्ट आंसर आपका होगा सी नंबर, यानी पठन विकार से ये डिसलेक्सिया का संबंधित होता है। आइए ग्यारह नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विशेष आवश्यकता वाले बालकों को शिक्षा उपलब्ध कराई जानी चाहिए। तो आपके पास ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो ऑप्शन को देखें और समझें और उसके बाद आंसर को चुनें। अन्य समान बालकों के साथ विशेष विद्यालयों में विशेष बालकों के लिए विकसित पद्धतियों द्वारा, और सी में विशेष बालक विद्यालयों में, और डी नंबर में विशेष विद्यालयों में विशेष अध्यापकों द्वारा। ये देखिए सी टेट, यूपी टेट 2011 में क्वेश्चन को रिपीट किया हुआ है, और ये क्वेश्चन को देख रहे हैं सी टेट, यूपी टेट और उत्तराखंड टेट 2011 में काफ़ी संख्या में ये क्वेश्चन रिपीट किया है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो बताएंगे आपका सही आंसर क्या होगा। करेक्ट आंसर आपका होगा अन्य सामान्य बालकों के साथ इसका व्यवहार करना चाहिए। आइए चलते हैं बारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो बारह नंबर क्वेश्चन को आप देख रहे हैं, अच्छी तरह से देखें। आप देखते हैं कि एक विद्यार्थी बुद्धिमान है, आप उसे सभी छात्रों के साथ संतुष्ट करेंगे या उसे अतिरिक्त गृह कार्य नहीं देंगे, या वह जैसे अधिक प्रगति कर सकता है उसे वैसे ही अनुप्रेरित करेंगे, या उसके अभिभावकों को सूचित करेंगे कि वह बुद्धिमान है। तो आप बता सकते हैं कि करेक्ट आंसर क्या होगा। तो करेक्ट आंसर आपको चुनना है। उम्मीद है आप अच्छी तरह से करेक्ट आंसर को भी चुन लिए होंगे। तो करेक्ट आंसर आपका होगा सी नंबर, वह जैसे अधिक प्रगति कर सकता है उसे ही अनुप्रेरित मोटिवेशन करना चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए, जो कि वो और आगे सीखे। आइए चलते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन पर। ये शिक्षक पात्रता परीक्षा से संबंधित ये क्वेश्चन को आप देख रहे हैं, ये काफ़ी ही महत्वपूर्ण है। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पर। समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता, वातावरण के दोषों, कमियों एवं रिक्तियों के प्रति सजगता, यह विशेषता है। क्या प्रतिभाशाली बालकों की विशेषता है, या समान बालकों की विशेषता है, या सृजनशील बालकों की विशेषता है, या इनमें से कोई नहीं। ये देखिए, ये reet 2011 क्वेश्चन ये आपका अवेलेबल में पूछा हुआ है, ये रिपीटेशन क्वेश्चन है। तो करेक्ट आंसर आपको चुनना है। तो करेक्ट आंसर आपका होगा क्या होगा, सी नंबर, सृजनशील बालकों की समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता, वातावरण के दोषों, कमियों और रिक्तियों की प्रति सजगता होनी चाहिए। तो करेक्ट आंसर आपका हो गया सी नंबर।
आइए क्वेश्चन नंबर चौदह पर आते हैं, जो कि आपके सामने में आ चुका है कि विशेष शिक्षा संबंधित है, किससे संबंधित है बता सकते हैं। आपके पास ऑप्शन भी आ गया है, देख रहे हैं। तो मेधावी विद्यार्थियों के लिए शिक्षा से, कम योग्य विद्यार्थियों के लिए शैक्षिक कार्यक्रम से, या अध्यापकों के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम से, और या तो पिछड़ी बुद्धि के विद्यार्थियों के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम से। तो करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? करेक्ट आंसर आपका बी नंबर होगा, कम योग्य विद्यार्थियों के लिए शैक्षिक कार्यक्रम से विशेष शिक्षा संबंधित है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन को आप देख रहे हैं कि आरटीई एक्ट 2009 के अनुसार प्राथमिक बालकों में शिक्षकों के प्रति सप्ताह कुल कितने घंटे की योजना बनाकर कार्य करना चाहिए? तो करेक्ट आंसर आपको चुनना है 30 घंटे में, 45 घंटे में, 42 घंटे में या 50 घंटे में। ये काफ़ी ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो करेक्ट आंसर आपका होगा बी नंबर, 45 घंटे कार्य बनाकर कार्य करनी चाहिए। आइए सोलह नंबर क्वेश्चन आते हैं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 लागू नहीं होता है। ए नंबर में निःशक्त बच्चे से, बी में छः से चौदह आयु वर्ग के बच्चे से, सी में है चौदह से अठारह वर्ष आयु के बच्चे के, या डी नंबर है बच्चों के नियमित उपस्थिति से। तो करेक्ट आंसर आपको चुनना है। तो करेक्ट आंसर आपका होगा सी नंबर, चौदह से अठारह वर्ष के आयु के बच्चों को 2009 लागू नहीं होता है, जो कि शिक्षा का अधिकार को प्रदान किया गया है। क्वेश्चन नंबर सत्रह को देख रहे हैं बच्चों, दोस्तों, मेरे प्यारे बच्चों, अच्छी तरह से देखें मित्रों, यदि आपकी कक्षा का बच्चा सी को डी, डी को सी लिखे पढ़े तो वह कौन से रोग से पीड़ित है? ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, समझिए बात को। यदि आपकी कक्षा का बच्चा सी को डी पढ़ता है और डी को सी लिखे तो पढ़े वह कौन से रोग से पीड़ित है? तो ये मलेरिया है, डिसलेक्सिया है, टाइफाइड है या फाइलेरिया है। तो करेक्ट आंसर आपको होगा डिसलेक्सिया इज करेक्ट आंसर. उम्मीद है आज का भी आपका आंसर बी नंबर ही दिए होंगे, जो कि काफ़ी ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। आइए चलते हैं अठारह नंबर क्वेश्चन पर क्या कह रहा है देख रहे हैं। क्वेश्चन का अठारह, वर्तमान में निःशक्त बच्चों की शिक्षा के लिए कहा गया है। क्या कहा गया? समावेशी शिक्षा, विशेष शिक्षा, समेकित शिक्षा या कोई नहीं है। तो करेक्ट आंसर चुनना है तो करेक्ट आंसर आपका होगा समावेशी शिक्षा इज करेक्ट आंसर. आइए चलते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन पर। उन्नीस नंबर क्वेश्चन को आप देख रहे हैं कि पिछड़े बालक ऐसे बच्चे हैं, क्या हैं पिछड़े बालक? ऐसे बालक हैं, बच्चे होते हैं जिसमें नियम आपका दिया हुआ है, तो पढ़ें, जिनको सीखने की गति धीमी हो, बी में है जिनकी बुद्धि लब्धि स्तर अस्सी से नब्बे के बीच हो, और सी में है मानसिक रूप से अस्वस्थ और असमायोजित हो, और डी नंबर में है उपर्युक्त सभी। तो आप बता सकते हैं कि करेक्ट आंसर आपका क्या होगा। तो करेक्ट आंसर डी नंबर होगा, उपर्युक्त सभी। पिछड़े बालक ऐसे बच्चे होते हैं जो ये सभी गुण उसमें मौजूद रहते हैं। आइए चलते हैं ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन पर। एलेक्सिया संबंधित है, एलेक्सिया किससे संबंधित है? पढ़ने से संबंधित है या लिखने से संबंधित है या सीखने से अक्षमता है या सुनने की अक्षमता है, किससे है आपको बताना है। तो 20 नंबर का आंसर क्या होगा जल्दी से आप कमेंट में बता सकते हैं। 20 का आपका आंसर होगा ए नंबर, पढ़ने की अक्षमता। वीडियो अगर काफ़ी अच्छा लग रहा है तो आप comment करें, क्या इस तरह और वीडियो आपको चाहिए तो comment अवश्य करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी subscribe कर लें और बेल आइकन के नोटिफिकेशन को ऑन कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी शिक्षक बंधुओं को इसका लाभ मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक स्टडी तैयार रहें, बरकरार रखें और परीक्षा में सफल रहें, यही मेरी कामना है। Thank you for watching my video.